दोस्तो नमस्कार, वी योर्मनी मेनेजर में एक वार फिर से आपका स्वागत है आपके फाइनेंसियल सफर को सुहाना बनाने के लिए एक और एपीसोड लेकर हाजिर हूँ मैं यानि आपका मनिमित्र रजिनिस कांथ इस एपीसोड में हम आपको बताएंगे कि अटल पेंसन योजना आपके लिए कितना फायदे मंद है और इसे कैसे खुलवा सकते हैं सरकार ने असंगाटित छेतर के लोगों को ध्यान में रखते हुए अटल पेंसन योजना लांच की है अगर आप चाहते हैं कि 60 साल की उम्र के बाद आपको हर महीने एक निश्चित रखम पेंसन के तौर पर मिले तो आप अटल पेंसन योजना में खाता खुलवा सकते हैं लेकिन इसके लिए आपकी उम्र 18 साल से लेके 40 साल होनी चाहिए और साथ ही उम्र और पेंसन के हिसाब से आपको प्रीमियम देना पड़ेगा मसलन अगर आपकी उम्र 18 साल है और आप चाहते हैं कि 60 साल के बाद आपको हर महीने एक हजार रुपय का पेंशन मिले तो इसके लिए आपको 42 रुपय का प्रीमियम देना पड़ेगा हर महीने और अगर आप चाहते हैं कि 5,000 रुपय का पेंशन मिले तो आपको 210 रुपय का प्रीमियम भरना पड़ेगा लेकिन अटल पेंसन योजना के ताथ खाता खुलवाने के लिए आपको बैंक एकाउंट होना चाहिए बचत बैंक एकाउंट होना चाहिए अटल पेंसन योजना खाता खुलवाने के लिए आपको बैंक में संपर्क करना पड़ेगा वहाँ पर अटल पेंसर ने योजना के लिए जो फॉर्म मिलते हैं वो भरना पड़ेगा और उस फॉर्म के साथ साथ आपको एड्रेस प्रूफ और आइडेंटिटी प्रूफ भी देना पड़ेगा इसका एक फादा यह भी है कि अगर आपकी मौत हो जाती है तो आपकी जो पत्नी है उनको भी पेंसर मिलता रहेगा तो फटाफट अपने बैंक में जाईए अटल पेंसर ने यह दना के ताथ खाता खुलवाईए और साथ साल की उम्र के बाद नियमित पेंसर पाने के लिए योग के बनिये तो Be Your Money Manager में आज इतना ही लेकिन अपने फानेंसियल सफर को सुहाना बनाने के लिए देखते रहे हमारा यूटूब चैनल Be Your Money Manager और पढ़ते रहे हमारा हिंदी फानेंसियल ब्लॉग Be Your Money Manager.blogspot.com और हाँ हमारे इस यूटूब चैनल को सबस्क्राइब करना लाइक करना और शेर करना मत भूलिएगा नमस्कार